नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल देशी_Agriculture में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोयाबीन की फसल में आपको इल्लियों का स्प्रे कब करना चाहिए, मतलब आपको कितनी बार इल्लियों का स्प्रे करना चाहिए, पहली अवस्था कौन सी होनी चाहिए, दूसरी अवस्था कौन सी होनी चाहिए, इसके बारे में हम पूरी डिटेल से बात करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों में सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। इस वीडियो में मैं आपको संपूर्ण जानकारी देने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप इस वीडियो में हमारे सोयाबीन की जो फसल दिखाई दे रहे हैं वो, वो सोयाबीन की वैरायटी है तिरानवे जीरो पाँच। दोस्तों इस वैरायटी की बात करें तो ये मतलब थोड़ी अगेती वैरायटी के अंतर्गत आती है। तो दोस्तों ये सोयाबीन की बुआई किए हुए लगभग एक महीना और पाँच दिन हो गया और अब हम बात करने वाले हैं कि इसमें इल्लियों का स्प्रे आपको कब करना चाहिए। इस वैरायटी के अलावा भी दूसरे वैरायटी पे भी यह कंडीशन लागू होती है। तो दोस्तों आपको इल्लियों का स्प्रे कब करना चाहिए वो आपकी पहली आपको आपको कुछ पहले वीडियो में आपने देखा होगा कि मैंने बोला था कि दो बार स्प्रे करना चाहिए। दोस्तों पहला होता है कि आपकी फूलावस्था यानी कि फूल बनने लग जाए तब आपको इसमें इल्लियों का स्प्रे करना चाहिए। दोस्तों ये आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि ये सोयाबीन है जो इसके फूल आने स्टार्ट हो गए हैं। दोस्तों एक महीने और पाँच दिन के लगभग की यह फसल हो चुकी है और हैं और अब इसके फूल आने स्टार्ट हो गए हैं। तो दोस्तों अब आपको इसमें इल्लियों का स्प्रे तुरंत कर देना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इल्लियाँ होती हैं जो वो मतलब कि आपको इस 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 अवस्था में फूल बनने लग जाते हैं तब वो इल्लियाँ क्या होते हैं कि फूलों को काट देती हैं, जिससे उसमें पर्याप्त फलियाँ नहीं बन पाती और आपकी सोयाबीन की फसल फसल में मतलब नुकसान पहुंचता है। इससे बहुत उत्पादन में कमी देखने को हमको मिलती है। दोस्तों आप इस वीडियो में देख सकते होंगे कि ये यहाँ पे दो इल्लियाँ हैं, ध्यान से देखिए दोस्तों, एक इल्ली ये है और एक इल्ली ये है। ये क्या कर रही हैं कि देखिए दोस्तों कि पत्ते को काट रही हैं, वो हिल भी रही हैं, ये पत्ते को काट रही हैं और ये मतलब बिल्कुल पत्ते की कलर की हरे रंग की होती हैं जो ये इस मतलब कि आपको आसानी से दिखाई नहीं देती हैं। फिर भी दोस्तों आपको इस बात का ध्यान रखना है कि फूल अवस्था आने लग जाए, मतलब फूल आने लग जाए, अब अब मतलब इस सोयाबीन में दो चार दिन में इल्लियों का स्प्रे कर देना बहुत ही ज़रूरी हो गया है। नहीं तो दोस्तों मैंने आपको जो इल्लियाँ बताई वो पूरी फसल को आपको आपकी पूरी फसल को बर्बाद कर सकती हैं। दोस्तों ये देखिए इल्लियाँ, ये बिल्कुल पत्ते की कलर की हैं। दोस्तों ये किस प्रकार से नुकसान पहुंचाती है आप इस इस वीडियो इस पौधे में देख सकते हैं। ये क्या कर रही हैं कि यहाँ से इल्लियों ने इसको काट दिया तो फिर ये क्या हो गया कि पूरा पत्ता ही इस पत्ते को काट दिया तो पूरा पत्ता ही ये सूख गया। तो दोस्तों इस प्रकार से इल्लियाँ आपके खेत में बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा रही हैं। तो आपके भी अगर फूल अवस्था आ गए हैं तो आपको ज़रूरी है कि आप सोयाबीन में इल्लियों का स्प्रे कर दीजिए। दोस्तों बात करें हम दूसरी अवस्था की, दूसरी अवस्था में आपको दो बार स्प्रे करना चाहिए। बहुत से किसान भाई क्या करते हैं कि एक बार सिर्फ इल्लियों का स्प्रे कर देते हैं और फिर सोचते हैं कि हमारे खेत में हमने इल्लियों का स्प्रे कर दिया, अब नहीं करेंगे तो कोई बात नहीं। लेकिन दोस्तों ये मतलब बहुत ही मूर्खतापूर्ण बात है ये कि हमको हम एक बार इल्लियों का स्प्रे करते हैं तो ये बहुत ही मूर्खतापूर्ण बात है। दोस्तों दो बार हमको इल्लियों का स्प्रे करना चाहिए और दूसरी बार हमको स्प्रे करना चाहिए ये आपके फूल नीचे गिर जाए और फूलों से जब फलियां बनने लग जाए तब तब दोस्तों क्या होता है कि इसी प्रकार से इल्लियाँ लगती हैं और इस प्रकार से इल्लियाँ लगती हैं तो वो क्या होती हैं कि फलियों को काट देती हैं, फलियों को काट देती है जिससे फलियाँ नीचे गिर जाती हैं और जिससे आपको उत्पादन में बहुत कमी होती है। दोस्तों कुल मिला के देखा जाए तो इल्लियाँ टोटल में आपके 30 से 40% तक की भी कमी कर सकती हैं अगर प्रभाव इल्लियों का प्रकोप ज़्यादा बढ़ गया तो। लेकिन दोस्तों इतना नहीं बढ़ेगा फिर भी आपके नुकसान तो पहुंचाएगी। तो दोस्तों ज़रूरी है कि आपको इसमें दो बार इल्लियों का स्प्रे कर देना है सोयाबीन में, तभी आपकी फसल एकदम स्वस्थ रहेगी। दोस्तों अब बात करें हमको इल्लियों का स्प्रे कि कब मतलब कौन सा इल्लियों का स्प्रे करना चाहिए, कौन सा बेस्ट रहेगा, तो दोस्तों उसके बारे में मैं किसी कंपनी के नाम नहीं ले लूँगा। इस प्रकार से तो बहुत कंपनियां इल्लियों के स्प्रे के लिए, इल्लियों को मारने के लिए आपके मार्केट में दवाएँ उपलब्ध है। अब मैं एक दो के नाम बताता हूँ तो आप उसमें देख सकते हैं। बायर कंपनी होती है, बायर प्राइवेट लिमिटेड, उसकी आती है फेम, सिजेंटा प्राइवेट लिमिटेड की आती है वो अलीका, फेम अलीका, फिर वो आती हैं एक प्रोफेक्स प्लस, प्रोफेक्स प्लस के अलावा एडमायर, मतलब कुछ बहुत प्रकार की इस प्रकार की दवाएँ आती हैं इसमें। तो आप कौन सा भी इसमें स्प्रे कर दीजिए, आपको दुकानदार के अलावा जो आपके सस्ती पड़ती हो, बहुत कंपनियां की दवाइयाँ महंगी आती है और बहुत की सस्ती, तो आपके जो सस्ती पड़ती हो प्रति एकड़ के हिसाब से उस दवाई का आप इसमें स्प्रे कर दीजिए। दुकानदार के पास जाइए, उसकी पूरी डिटेल लीजिए, कितना एमएल मिलाना है, कितना एमएल मतलब प्रति एकड़ में आपको इसका स्प्रे करना है। यह आप स्प्रे कर दीजिए तो आपकी सोयाबीन एकदम स्वस्थ रहेगी और आपकी पैदावार में आपकी निश्चित तौर पर बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।